जिराफ की कहानी। जंगल में एक जिराफ है, जिस किसी जानवर को वो देखता है हमेशा दूसरों से तुलना करने लगता है। वह चिंतित है कि वो सुंदर नहीं है। एक बार जिराफ ने अपने बारे में सोचा, इस जंगल में सभी जानवरों में मेरा आकार सबसे अजीब सा है। अन्य सभी जानवर बहुत सुंदर हैं। काश मैं भी उन्हीं की तरह होता। हे भगवान, मुझे ये उपहार दो ना। इतना कहते ही वह भगवान प्रत्यक्ष होते हैं। जिराफ, तुम भी बहुत खूबसूरत हो। तुम जैसे चाहो वैसे बदल सकते हो। इस तरह भगवान के दिए हुए वरदान से जिराफ खुश हो जाता है। आहा, आपसे जिस आकार में मैं चाहूं वो आकार में मैं बदल कर खुशी से रह सकता हूँ। इतना सोचते ही उसे जंगल में इधर उधर घूमते हुए एक हाथी दिख जाता है। अरे वाह, कितना सुंदर हाथी है। हाथी की तरह बदलकर मैं खुश रह सकता हूँ। इस तरह सोचते ही जिराफ हाथी के रूप में बदल जाता है। थोड़ी देर बाद, हाय, इतना भारी शरीर, ये तो उठाना बड़ा मुश्किल हो रहा है। एक बड़े पेड़ के पास रुकता हूँ। आखिरकार पेड़ तक पहुँच ही गया। अभी अच्छे फल तोड़कर खाता हूँ। कितनी कोशिश करूँ, इस सूर से ऊंचाई तक पहुँचना मुश्किल है। हाथी की तरह जीना तो बहुत मुश्किल है। तेजी से चल नहीं सकते, लंबे लंबे पेड़ों के फल भी नहीं तोड़ सकते। मेरी लंबी सी गर्दन से मैं कितनी आसानी से फल तोड़ सकता था। अब इस आकार में मैं रह नहीं पाऊंगा। चलो दोबारा से जिराफ की तरह बदल जाता हूँ। इस तरह जिराफ के रूप में वो वापस बदल जाता है। दूर जाने के बाद उसे एक हिरण दिखाई देता है। उसे देखकर जिराफ कहता है, हाथी से अच्छा तो ये हिरन है। हाथी से तेज दौड़ सकता है, इसलिए मैं हिरन के रूप में बदलता हूँ। इतना कहते ही वो तुरंत हिरन के रूप में बदल जाता है। इतने में वहां एक शेर आता है। वाह, आज तो इस हिरन का ही शिकार करके भूख मिटाऊंगा। इस तरह शेर हिरन के रूप में जिराफ के पीछे पड़ जाता है। वो तेजी से भागने लगता है। किसी भी तरह से शेर से बचकर वो अपनी जान बचाना चाहता है और तुरंत जिराफ के रूप में बदल जाता है। आज मेरा भाग्य अच्छा था, इसलिए मैं शेर से बच गया, वरना हिरन के रूप में तो पता नहीं आज शेर का नाश्ता ही बन जाता।
ये तो बड़ा मुश्किल है, हर वक्त ये सोचते रहो कि कब शेर आएगा और हमला कर देगा। डर डर के जीना मुझे पसंद नहीं, और ये नीचे की घास फूस खा कर के तो मैं जिंदा भी नहीं रह सकता। इससे अच्छा तो मैं giraffe के रूप में ही ठीक हूँ। अच्छे अच्छे फल तोड़कर खा तो सकता हूँ, डालियों के हरे हरे नए पत्ते खा सकता हूँ। मुझ पर कष्ट आते ही मैं दूसरे जानवर का रूप धारण कर लूंगा और इस तरह भगवान के दिए वरदान को सदुपयोग करूंगा। इतना सोचकर खाने के लिए वो निकल पड़ता है। थोड़ी देर बाद उसे एक शेर दिखाई देता है। मर गया रे, यहाँ तो शेर खड़ा है, इससे तो बचना ही होगा। और इतने में शेर giraffe को देखकर उसके पीछे पड़ जाता है। giraffe थोड़ी ही दूर पर भागता है और तुरंत शेर के रूप में बदल जाता है। शेर के रूप में बदलते ही giraffe को देखकर शिकार करने वाला शेर हैरान हो जाता है। ये giraffe, ये तुम शेर के रूप में कैसे बदल गए? भगवान ने मुझे वरदान दिया है, इसलिए तुम मुझसे कुछ नहीं कर सकते, चले जाओ यहाँ से। उसके बाद से giraffe ने अपनी खूबसूरती को पहचाना और दूसरे जानवरों की मदद करना शुरू कर दिया। जब भी किसी जानवर पे कोई मुसीबत आती, giraffe अपना आकार बदलकर उनकी मदद किया करता।
हाथी का जाल। बहुत समय पहले की बात है। सुंदरबन में बहुत से हाथी रहते थे। उनका मुखिया हाथी बड़ा दयालु, बुद्धिमान और गंभीर स्वभाव का था, परंतु उसका पुत्र बड़ा ही शरारती और खुरापाती दिमाग का था। किसी का दर्द क्या होता है वो जानता ही नहीं था। उसे अपनी शक्ति पर बड़ा ही घमंड था। वो जंगल में दूर दूर तक आवारा ही घूमता और जंगल के पशु पक्षियों को नुकसान पहुंचाता था। एक बार वो घूमते घूमते जंगल से बाहर निकल आया। चारों ओर मैदान ही मैदान था। दोपहर तप रही थी। गर्मी और प्यास के कारण उसका बुरा हाल हो गया था। दूर दूर तक भी उसे कोई ऐसा पेड़ नजर नहीं आ रहा था जिसकी शीतल छाया में बैठकर वो आराम कर सके। भूख, प्यास, गर्मी के कारण उसे बहुत कमजोरी महसूस हो रही थी। उसी रास्ते से एक बंदर इधर उधर घूम रहा था। बंदर की नजर उस हाथी पर पड़ी। बंदर बड़ा दयालु और परोपकारी था। वो हाथी के पास आकर बोला, गजराज, लगता है आप रास्ता भटक गए हैं। हाथी ने बंदर से कहा,
हाँ, तुमने बिल्कुल सही अनुमान लगाया। मैं रास्ता भटक गया हूँ। जंगल दूर है और वापस लौटने की शक्ति भी मुझमें नहीं है। गर्मी मुझसे सहन नहीं हो रही है। क्या तुम मेरी कुछ सहायता कर सकती हो?
हाँ, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। यहाँ से थोड़ी दूर ही एक सुंदर सा जंगल है जिसमें तरह तरह के फल फूलों के पेड़ है। उसके पीछे निर्मल जल से भरा एक सरोवर है। वहां विश्राम करके तुम्हारी थकान मिट जाएगी। थोड़े से फल और शीतल जल तुम्हारे अंदर स्फूर्ति भर देंगे। ऐसा बंदर ने उस हाथी से कहा। हाथी बंदर को अपने ऊपर बिठाकर जंगल की तरफ बढ़ा।
उसने हाथी से कहा, गजराज, यही वो जंगल है। यहाँ तुम्हारी सुविधा की सारी चीजें उपलब्ध है। तुम हमारे मेहमान हो। सरोवर का मीठा जल पीकर अपनी प्यास बुझाओ और इस पीपल के विशाल वृक्ष पर ही मेरा घर है। मेरे छोटे बच्चे हैं जो मेरी राह देख रहे होंगे। अब मैं चलता हूँ। ऐसा कहकर बंदर घर की तरफ चला गया। हाथी प्यासा था, वो झील की तरफ चल पड़ा। उसने छक्कर पानी पिया और पीपल के पेड़ के नीचे आकर सो गया। अगले दिन बंदर अपने बच्चों के लिए खाना लाने गया। चलते समय उसने देखा कि थका हारा हाथी पीपल के पेड़ के नीचे बेसुध सो रहा है। जब वह फल लेकर पीपल के पेड़ के पास आया तो आसपास का दृश्य देखकर वो घबरा गया। उसे लगा कोई भयानक तूफान आया और सब कुछ तहस नहस करके चला गया और आसपास की झाड़ियां भी रौंदी हुई थी। बंदर को देखकर सारे पक्षी इकट्ठा हो गए। उन्होंने बताया कि यह सब उस हाथी ने किया है जिसे तुम साथ लेकर आए। बंदर को दुख हो रहा था कि उसने ऐसे दुष्ट की सहायता की, इसलिए बंदर ने गुस्से में आके कहा, ऐसे दुष्ट को तो सजा मिलनी ही चाहिए। पक्षियों ने भी एक स्वर में कहा, हम क्या कर सकते हैं, हम तो बहुत छोटे हैं, वो बड़ा और शक्तिशाली है। तभी बंदर ने कहा, तुम चिंता ना करो, मैं अभी आता हूँ। बंदर सीधे शेरों की जगह पर चला गया। उस समय राजा शेर अपने कक्ष में आराम कर रहा था। बंदर ने शेर की गुफा में प्रवेश किया। वो हाँफ रहा था। रोते रोते बंदर बोला, राजा शेर जी, मुझे क्षमा कीजिए, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझसे भयंकर भूल हो गई है। मैंने एक भूखे प्यासे और गर्मी से झुलसते हुए राह भटके हाथी को आपके जंगल में आसरा दे दिया। जब झील का जल पीकर उसकी प्यास शांत हो गई और वृक्षों की ठंडी छाया मिल गई तो वह उदंडता पर उतर आया। उसने भरे पूरे जंगल को तहस नहस करके रख दिया। छोटे वृक्षों, लताओं और झाड़ियों को उखाड़कर उसने फेंक दिया। चिड़ियों के बच्चे और अंडों को नष्ट कर दिया। बंदर की सारी बातें सुनकर शेर ने शांत स्वर में कहा, बंदर, इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है। तुमने तो हाथी पर दया करके उपकार ही किया था। किसी के माथे पर तो लिखा नहीं होता कि वो शरारती या मक्कार है। दुष्ट जहां भी जाएगा दुष्टता ही फैलाएगा। तुम चिंता मत करो, मैं उसे ऐसी सजा दूंगा कि वो भूल कर भी कभी किसी का बुरा नहीं करेगा। शेर ने सभी जानवरों को बैठक के लिए बुलाया और हाथी के बारे में सब कुछ समझाया कि उसने क्या किया, इसलिए वो हाथी को दंडित करना चाहता है और इसलिए आप सबकी मदद चाहिए। एक जानवर ने कहा, जब वह पाँच छह दिन भूखा प्यासा रहेगा तब उसकी अकल ठिकाने आ जाएगी। फिर बंदर ने कहा, देखो, उस हाथी को किसी युक्ति से बाग के सूखे कुएं में गिरा दो। वो दस फीट गहरा है। हाथी बगैर सहायता के बाहर नहीं निकल पाएगा। जाओ और जैसा मैंने कहा है वैसा ही करना। यह सुनकर कुछ बंदर कुएं के पास पहुंचे। उन्होंने सूखे कुएं को पतली लकड़ियों, मिट्टी और घास फूस से ढककर उस पर केले, पपीते, तरबूज, खरबूजे और ककड़ियां आदि फल रख दिए। वो सब बंदर से कहने लगे, जाओ तुम पता लगाओ कि हाथी कहाँ छिपा है। तुम उसे लालच देकर यहाँ तक ले आना, ठीक है? ये सुनकर बंदर हाथी को ढूंढने लगा। उसने देखा हाथी खा पीकर एक पेड़ के तले लताओं के झुरमुट में बैठा था। उसे देखकर बंदर बोला, गजराज, तुम यहाँ बैठे हो। मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। मैंने तुम्हारी दावत के लिए तरह तरह के फलों का इंतजाम किया है। मेरे साथ आओ और चखकर फलों का स्वाद लो। हाथी बंदर की बात सुनकर प्रसन्न हो गया और बोला,
अच्छा, कहाँ है स्वादिष्ट फल?
आओ मेरे साथ। बंदर हाथी को लेकर सूखे कुएं के पास आ गया और बोला, वो देखो, अलग अलग तरह के स्वादिष्ट फल है वहां पे। अलग अलग फलों को देखकर हाथी के मुंह में पानी आया और जैसे ही झपट कर उसने फलों के पास पहुंचने की चेष्टा की, कड़ कड़ की आवाज के साथ सब ढह गया और हाथी कुएं में गिर पड़ा। सभी इकट्ठे हो गए। चिड़िया ची ची करने लगी। हाथी कुएं में पड़ा चिल्ला रहा था, मुझे बचाओ, बचाओ, मुझे कोई बचाओ। बंदर ने यह सुनकर कहा, तुम दुष्ट हो, मक्कार हो, तुम शेर के अपराधी हो, अब तुम्हें वही सजा देंगे। हाथी दो से पांच दिनों के लिए पीड़ित है और वो हर जानवर को भीख मांग रहा है। वो फिर से ऐसी गलती नहीं दोहराएगा। अंत में सभी जानवर हाथी को बाहर निकालने में मदद करते।